Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ सिंधी ब्रेकफास्ट रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है, बच्चे बड़े सभी को पसंद आती है। तो आप इसको ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, स्नैक्स में भी खा सकते हैं और आप इसको डिनर में भी बना सकते हैं, जैसा भी आपको मन हो वैसा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनी है, मैं आपको दिखाती हूँ खा के, बहुत टेस्टी बनी है। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे मैंने बनाया है इसको।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalataskitchen. Pushpalataskitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसको क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ आज की रेसिपी।
तो दाल बनाने के लिए हमने चना दाल लिया है, इसमें चने दाल का ही यूज़ होता है और चना दाल को हमने दो घंटे भिगो दिया था। उसके बाद फिर हम इसको बनाएंगे। तो मैं इसको डायरेक्ट कुकर में बना रही हूँ, आप इसको पहले दाल बना के तड़का लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने गार्लिक, जिंजर, चिली और ऑनियन लिया है। यहाँ पे मैंने कुकर लिया है, कुकर में हमने घी लिया है। तो फ्रेंड्स, इसको अगर हम देसी घी में बनाएंगे तो ये दाल बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन अगर देसी घी में बनाएं तो बहुत टेस्टी बनेगा। उसके बाद इसको भुनने के बाद यहाँ पे मैंने हींग ऐड किया है। हींग ऐड करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हींग से ही बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और साथ में थोड़ा हैवी होता है चना दाल, तो उससे भी अच्छा रहेगा। यहाँ पे मैंने तेज़ पत्ता और मैंने दो लाल मिर्च खड़ी लिया है और यहाँ पे मैंने टोमेटो को ऐड कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे टोमेटो को हम गला लेंगे अच्छे से और अच्छे से गलाने के बाद फिर यहाँ पे मैंने ऐड किया है हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैंने थोड़ा चना मसाला ऐड किया है और यहाँ धनिया पाउडर ऐड किया है। मसाले आप अपने अनुसार जैसी क्वांटिटी हो उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा साल्ट ऐड किया है ताकि मेरा टोमेटो जो है वो अच्छे से गल जाए। और यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर लिया। उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा वाटर ऐड करूँगी ताकि अच्छे से मसाला जले नहीं, भून जाए। तो यहाँ पे मसाला मेरा अच्छे से भुन गया है। तो मसाला भुनने के बाद फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे जो मैंने चना दाल लिया है और चना दाल को मैंने यहाँ पे मिला दिया है। चना दाल मिलाने के बाद इसमें पानी उतने हिसाब से आप रख लीजिए जितनी क्वांटिटी हो। फिर जो टेस्ट के अनुसार मैंने यहाँ पे साल्ट ऐड कर दिया है। इतना हमको रखना है तो हमारा एकदम परफेक्ट बनेगा। बहुत पतला नहीं बनाना है, थोड़ा थिक रखना है हमें। और तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरी जो दाल है वो बन के रेडी हो गई है। और उसके बाद यहाँ पे हम चॉप किया हुआ कोरिएंडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कोरिएंडर ऐड कर दिया है। कोरिएंडर ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और एक साइड में रख देंगे। और आप देख सकते हैं दाल की थिकनेस कैसी होनी चाहिए, इस तरह की होनी चाहिए। और यहाँ पे मैंने देख सकते हैं अब सर्व कर लिया है। और अब हम पकवान की तैयारी करेंगे। पकवान बनाने के लिए हमने यहाँ पे मैदा लिया है और मैदा दो बाउल लिया है। और उसके बाद इसमें मैं लूँगी दो से तीन चम्मच ऑयल। यहाँ पे अजवाइन लिया, नमक लिया और इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पे रिफाइंड ऑयल मैंने ऐड किया है और उसको मिला के हम पहले उसका मोयन अच्छे से लगा लेंगे और ताकि खस्ता बने हमारे जो पकवान हैं। तो यहाँ मुट्ठी खुल रही है, मीन्स कि अभी थोड़ा सा और डालना पड़ेगा, जो बचा था वो भी मैंने डाल दिया। उसके बाद ये मुट्ठी एकदम परफेक्ट बन गई है। तो फिर मैं इसको थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके और मैं इसका डो रेडी कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमें, और डो हमें बहुत हार्ड भी नहीं रखना है, मीडियम रखना है, ना सॉफ्ट रखना है। तो यहाँ पे डो रेडी करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, डो हमारा यहाँ पे रेडी हो गया है और एकदम परफेक्ट है। और, और डो कैसा होना चाहिए वो आप देख लीजिए, इतना रखना है हमें। अब हम डो के ऊपर थोड़ा सा हाथ में ऑयल लेंगे और उसके ऊपर लगा देंगे ताकि हमारा जो डो है वो सूखे नहीं और अच्छे से रहे। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे लगा दिया है। उसके बाद हम इसको कवर कर देंगे। आप इस तरह से भी कर सकते हैं, किसी क्लॉथ से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हो गया है। और अब हम यहाँ पे इसको एक बार और थोड़ा सा मसल लेंगे और फिर छोटी-छोटी लोई बनाएंगे हम। यहाँ पे देख सकते हैं इतने बड़े हमें इसके बॉल लेने हैं। तो ये अब हम यहाँ पे एक साथ लेके और एक साइज़ के बॉल कट कर लेंगे। तो एक साइज़ के बॉल हमें लेने हैं। तो हमने यहाँ पे कट कर लिया है। इसके बाद हम पकवान बनाएंगे। तो अब मैं आपको बेल के रोल करके दिखाती हूँ। तो यहाँ देखिए मैं कितना बड़ा रखना है, साइज़ आप अपने हिसाब से आ, कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसा नहीं है। और थिकनेस उसकी जैसी रोटी होती है आ, उससे थोड़ा सा पतला रखना है। अब यहाँ पे फॉक की हेल्प से हम इसको कर देंगे होल इसमें, ताकि हमारे पकवान फूले नहीं। नहीं होल नहीं करेंगे तो ये फिर कढ़ाई में जाके फूल जाएंगे। तो इस तरह का करना है। अब मैं दूसरा भी बेल के आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दूसरा भी ले लिया है, तो इसको भी देख सकते हैं आप किस तरह से मैंने कर लिया है। तो इसी तरह से दोबारा भी हम फॉक की हेल्प से वापस से उसी तरह से करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बेल लिया है, वापस से मैं इसे फॉक की हेल्प से फिर से कर लूँगी होल इसके अंदर तक। इसी प्रोसेस से हमें सारे आ, हमारे आ, पकवान बना लेने हैं। अब कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई लेने के बाद फिर उसमें हमने ऐड कर दिया है पकवान। और लो टू मीडियम फ्लेम रखना है, हाई नहीं रखना है, नहीं तो जल जाएगा हमारा पकवान। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप हमारा पकवान अच्छा क्रिस्पी बना है और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करना है हमको। तो इसी तरह से हमें अपने सारे पकवान को आ, डीप फ्राई कर लेना है। और इसमें आ, क्योंकि मोयन होता है तो बहुत अधिक ऑयल नहीं लगता है, बहुत जल्दी से हो जाता है और बहुत क्रिस्पी बनता है ये। तो आप देख सकते हैं हमारा ये पकवान रेडी हो गया है। और इसी तरह से हम दूसरा पकवान भी रेडी कर लेंगे। तो एक एक करके करते जाएंगे, इस तरह से हमें इसको करना है। और बहुत ही अच्छा बनता है ये, बहुत क्रिस्पी बनता है। और इसी तरह लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसको डीप फ्राई करना है। तो इसी तरह से सारे हम अपने पकवान रेडी कर लेंगे। रेडी करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, सारे पकवान मैंने इसी तरह से रेडी कर लिए हैं। उसके बाद मैं इसे सर्व कर लूँगी। तो मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है और इस बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत खस्ता बना है और आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगा ये दाल पकवान। तो मैं तो मैं आपको खा के दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है और बहुत ही टेस्टी। तो मैंने खा लिया है, आप सब भी बनाइए और खाइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो देख सकते हैं आप कितना क्रिस्पी है ये। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा ये मेरा दाल पकवान की रेसिपी? अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए और फ्रेंड्स फैमिली में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिले। और फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलती हूँ फिर एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, stay home, stay safe और Lockdown में सभी लोग घर में रहें और सेफ रहें। Bye bye, take care all of you.